a room is half as long again as it is broad मितलब उसकी लेंथ जो हैना वो ब्रित के मुकाबले हाप है ओके दो कोस्ट ओप कार्पेंटिंग दो रूम एट रूपी 3.25 पर मेटरी स्क्वाइर इज रूपी 1.175.50 टोटल कोस्ट 170.50 है कार्पेंटिंग के लिए इसकी लेंथ अगर एल है तो इसकी ब्रित 2L है ठीक है और इसका कोस्ट दे दिया है मुझे कार्पेंटिंग का इन्होंने कोस्ट क्या दिया है जिदि है 175 तो कोस्ट कैसे निकलेगा माल लेते हैं इसका बेस का एरिया ए था तो ए इंटू देखो पर मिटरी स्क्वाइर कोस्ट कितनी है 3.25 टोटल कोस्ट कितनी आजाएगी 175.50 इतनी होगे न तो यहां से हम लोग एरिया निकाल लेंगे बेस का और बेस का एरिया बेसिकली होता क्या है रेक्टेंगुलर फोम में है तो L इंटू बी मतलब 2 L स्क्वाइर आजाएगा L इंटू बी इस इक्वर टू 175.50 डिवाइड बाइ 3.25 डिवाइड करेंगे इसे दिखिए इसमें एक क्वेस्टन में प्रिंटिंग मिस्टेक है यहां हाप एज लोंग है न यहां की बजाए यह वन एंड हाप होगा क्या होगा यहां वन एंड हाप ठीक है मतलब यहां पर वन एंड हाप का मतलब यह हो गया कि अगर ब्रित इसकी यह अगर एज जो बी की जगा आपने 2L लिखा है ना उसमें थोड़ा change करना होगा हमें यहां अगर यह यह अगर 2L हाँ ठीक ऐसा भी लिख सकते हैं अगर यह कितना है आपके पास 2L है तो length इसकी 3, 3L है यह बोलना चाहरा है ठीक है तो यहां में 6 करना होगा इसको इतना था वो printing mistake थी अब ठीक है तो 6L square equal to यहाँ पे ओए गया 54 यहाँ से अपने पास L square equal to 9 आगया तो L equal to अपने पास आगया 3 cm अब अगर L 3 cm आगया तो मैं length को capital L बोल रहा हूं तो वो 3L हमने लिया तो वो कितना हो गया 9 cm और breath को अपन भी बोलें वो 2L लिया था तो वो कितना हो गया 6 cm के यह चीज़ें अपने पास आगयी अब देखो height भी तो निकालनी है height के लिए नोंने दिया है कि cost of preparing the wall at 1.4 per meter square is 240.80 अब one window उसका भी subtract करेंगे तो देखो area of walls है ना area of walls उसको अपन A dash बोल रहा है उसमें से minus करना आपको 8, 8 क्यों किया है गेट था ना उसका subtract क्या आपने इन्टू पर मिट्री square की cost कितनी दी है इन्होंने यह दी है अपने पास यह बुला इन्होंने 1.40 तो 1.40 is equal to कितना है यह होगया 240.80 240.80 अभी तो हमें A dash भी निकालना पड़ेगा बताता हूं में देखो A dash minus 8 इसका value कितना आजाएगा 240.80 डिवाइड बाई 8 यह आगया अब इसको डिवाइड करेंगे अपने यहाँ पर एट नहीं है यह 1.40 यहाँ लिखना होगा 1.40 डिवाइड कर लेता है तो यह अपने पास आएगा A dash minus 8 equal to A dash minus 8 equal to 172.172 ओके तो यहाँ से A dash equal to 180 अब यह मीटर में है सब तो मीटर में थे तो मीटर में दिया था अपने को सब कुछ तो यहाँ पर 180 मीटर आगया A dash ठीक है और यहाँ यह सब देखो यहाँ आपने थोड़ा गलत लिखा यह सब भी मीटर में है यह भी किस में है मीटर में यह भी मीटर में था सब मीटर में है अब A dash बताना आपको देखे चार वाल हैं आपके पास तो चार वाल में दो में तो क्या होगा आप एक भार अपर imagine कर लीजिए कि चार वाल में से दो वाल में तो length into breath होगा और दो वाल में क्या होगा height into breath आएगा क्योंकर देखे height h is equal to 180 आपको दिया हुआ है 2 से divide करिए इसको तो यहां हो जाएगा 90 अब length कितनी अभी मैंने बताए 9 है into h plus 6 into h is equal to 90 हो गया यहां से h common ले लिजिए capital h तो 15 यहां पर 90 15 से divide करिए 6 मतलब h का value भी कितना आ गया 6 meter तो 3 dimension मैंने आपको बता दी 966 है इसके 3 dimension